हाई गैस आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने बाला हूं कि आप किसी भी फ्रीज का बलब को कैसे चैन्ज कर सकते हैं वो भी सिंपल तरीके से ठीक है तो दोस्तों यह है हमारे पास इसका लोगो अबारे पास यह नहीं है आप जो हटा हुआ फिलाल यह एलजी का फ्रीज है ठीक है इसको हम खोल लेते हैं ठीक है अब दोस्तों आप लोगों को ध्यान देने वाली बात यह है कि जब भी लाइट खतम हो यानि कि आपको जो बलब चैन्ज करना है वो दोस्तों टाइम करना है जब हमारे फ्रीज का तार बगरा हटा हुआ हो यह लाइट भागी हो ठीक है आप लोगों को लाइन पर काम नहीं करना है बलब आपको लाइन पर चैक नहीं करना है ठीक है चैन्ज नहीं करना है तो दोस्तों इसको चैन्ज कैसे करते हैं चलो करते हैं पर एक thermostate लगा होता है जिसका नाम होता है thermostate यहां पर जो की चूड़ी बगारा होती है इसमें आप देख पार एठीक है यह थे नीचे की सैड़ यहां पर भकला सा देख रहे हो ये हमारा होता है बलफ ठीक है अब यह बलफ होता है दोस्तों इसके निकालने के लिए हमें क करना क्या इसमें चूडी खीचुई होती ही इस प्रकार की करऊगे तो ये ताइट हो आप लोगों को दोनों तरब से गु माकर देखे लेए ठीक हम इसको इस प्रकार से यहां पर गुमांके निकाल लेतें ठीक एक बार जब लाइन यानि के लाइट भागी हो ही हो आप लोगों को तभी करना है काम उससे पहले आप लोगों को काम नहीं करना है अन्याथ आप लोगों को करेंट बगरा लग सकता उसकी कोई जुम्मेधारी नहीं है ठीक है तो दोस्तों हमारा जो बलफ है यहाँ पर हमने निकाल चुके है हमारा फ्यूज है वलफ क्या दिक्कत है आप लोग देख सकते हैं यह जब लफ है हमारा काला पड़ जुका लिए फोक हिर तो दोस्तों हमने पहले से यहां पर इस प्रिकार का यहां पर लाई हुए है यह आप लोगों को मिल जाएगा 70-80 रुपे का इसका प्राइज भी जो है आप देख सकते हैं लगवक लाईट के उससे नहीं दिखा रहा है बारहाल यह 60 रुपे का ओरइजिनल वलप ठीक है लोकल भलब भी इस तरिके का मिल जाता है बारहाल यह और इसले ब्यादि ठीक है तो उसकी है दोस्तों हम इसको कर देते हैं लगा देते हैं ठीक है तो दोस्तो इसको लगाने के लिए आप लोगों को simply कुछ नहीं करना जिस प्रकार से खोला था इस प्रकार से आप लोगों उदर की से उल्ली सैट को खोला था ठीक है अब आप लोगों को इदर की सैट इसको holder में बढ़ाते ना जैसे खोला था उसी प्रकार से इसको tight कर देन ठीक है इसको हम यह पर टाइट कर देते हैं ध्यान रहे कि यह बलफ हमारा गिरना नहीं चाहिए गिर गया तो आपका नुक्सान हो सकता ठीक है नीचे को फूट भी सकता बलफ आप लोगों को बहुत ही ध्यान से इसको करना है और आप लोगों को फुल टाइट करना ठीक है ब हमारा जो बलफ है दोस्तों फुल टाइट यहां पर हो चुका है अब हम इसका लगा देते हैं सुच लगाने के बाद जो हमारी जो लाइट बगएरा वो सारी की सारी जल जाएगी और हमारा बलफ अच्छे से काम करेगा तो पहले इसका जो समान हमने निकाला था उसको बापि जल चुका है और हमारा कंप्लीट काम हो चुका तो दोस्तों आप लोग खुदी देख सकते हैं कि बलफ अच्छी तरीके से बिलो कर रहा है यानि की जल रहा है ठीक है